हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमित आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ KTECK TUTORIALS में। दोस्तों, हमारा चल रहा था ग्राफिक डिज़ाइनिंग, जिसमें मैं आपको Photoshop के ट्यूटोरियल की सीरीज़ के बारे में बता रहा था। लास्ट क्लास हमने कुछ क्लिपिंग मास्क वगैरह का यूज़ करके और लेयर मास्क का यूज़ करके हमने बास्केट इफ़ेक्ट बनाया था, बास्केट स्ट्रिप इफ़ेक्ट। और आज मैं आपके लिए एक लेकर आया हूँ झटपट से बनने वाला एक छोटा सा ट्यूटोरियल, जिससे हम कहेंगे 3D Popup Card. ये भी एक क्विक मास्क और लेयर मास्क वगैरह से मिलकर बनता है, जिसकी मैं एक फ़ोटो आपको दिखाना चाहता हूँ कि उस तरह की फ़ोटो मैं बना सकता हूँ। यहाँ पे राइट क्लिक करके मैं इसका प्रीव्यू कर लेता हूँ। तो ये कुछ इस तरह से बनेगा दोस्तों कि 3D में ये पर्सन ऐसा लगेगा कि इस कार्ड के ऊपर बैठा हुआ है और इसकी शेडो वगैरह आप बना सकते हैं, बैकग्राउंड्स वगैरह दे सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे Photoshop को ओपन करके रखा हुआ है। यहाँ पे मैं एक इमेज रखूँगा कंट्रोल प्लस ओ से, और यहाँ पे मैं ई ड्राइव में जाके अपना फ्री पिक्स का फोल्डर में से एक पिक ले लेता हूँ। जैसे मैं लेना चाहता हूँ इसी पर्सन की पिक ले लेता हूँ या इस पर्सन की पिक ले लेता हूँ, और ये पर्सन की पिक ओपन हो जाएगी। कंट्रोल प्लस एच से मैं इसकी हाइट ग्रेड्स कर देता हूँ और कंट्रोल प्लस ज़ीरो से फिट इन विंडो कर देता हूँ। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं एक काम करूँगा, कंट्रोल प्लस जे दो बार प्रेस करूँगा तो मेरी बैकग्राउंड वाली लेयर जो है वो कॉपी हो जाएगी दो बार में। तो मैं कंट्रोल प्लस जे प्रेस करता हूँ, दो टाइम मैंने प्रेस किया, और यहाँ पे मैं अभी बैकग्राउंड में हमारा फोरग्राउंड कलर ब्लैक है, तो मैं ऑल्ट प्लस डिलीट या ऑल्ट प्लस बैक स्पेस से बैकग्राउंड में ब्लैक कलर फिल कर देता हूँ। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं लेयर वन सेलेक्ट करता हूँ और कंट्रोल शिफ्ट प्लस एन से हम न्यू लेयर क्रिएट कर सकते हैं अबव ऑफ लेयर वन। तो मैं यहाँ पे भी लेयर वन ले सकता हूँ, तो मैं लेयर वन के ऊपर एक और लेयर ले, ले लेता हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों मैं ऊपर वाली लेयर को अभी हाइड कर देता हूँ और इस लेयर टू पे मैं रेक्टेंगुलर मार्क्यू टूल से एक रेक्टेंगुलर मार्क्यू टूल बनाता हूँ, कुछ इस तरीके से सिलेक्शन टाइप बना देता हूँ। और अब मैं इस सिलेक्शन में स्ट्रोक देना चाहता हूँ, यानी आउटलाइन कलर देना चाहता हूँ और आउटलाइन थोड़ी सी थिक देना चाहता हूँ। अभी आपको पता चल जाएगा कि मैंने ये आधे में ही रेक्टेंगल क्यों बनाया है। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, एडिट में जाके स्ट्रोक दे देता हूँ इस सिलेक्शन को, और मैं 12 पिक्सल्स का यहाँ पे लूँगा विड्थ इसकी, और कलर इसका कर दूँगा वाइट। और यहाँ पे मैं सेंटर या इनसाइड से आप ले सकते हैं इसकी लोकेशन, मोड नॉर्मल और ओपेसिटी 100% दे देते हैं। मैं ओके करता हूँ तो देखिए दोस्तों, इसमें वाइट कलर की आउटलाइन इनसाइड से आ गई है इसको मैं थोड़ा सा और इंक्रीज़ कर लेता हूँ, स्ट्रोक में ही जाके 15 पिक्सल्स का कर लेता हूँ और ओके कर देता हूँ, तो ये हल्का सा और बढ़ जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं कंट्रोल प्लस डी प्रेस कर रहा हूँ इस सिलेक्शन को हटाने के लिए, और यहाँ पे अब मैं इसको ट्रांसफॉर्म करूँगा इस फ्रेम को। मैं पहले इस लेयर को रीनेम कर देता हूँ डबल क्लिक करके फ्रेम, और अब इस फ्रेम को मैं ट्रांसफॉर्म करूँगा। कंट्रोल टी प्रेस करता हूँ और यहाँ से ट्रांसफॉर्म ओपन हो जाएगा, और यहाँ पे मैं राइट क्लिक करूँगा इस पर, या फिर आप एडिट मेन्यू में जा सकते हैं और ट्रांसफॉर्म में जाके आप पर्सपेक्टिव ऑप्शन चूज़ करेंगे। पर्सपेक्टिव मैं प्रीवियस TUTORIALS में भी बता चुका हूँ कि आप पर्सपेक्टिव जब चूज़ करते हो तो यहाँ पे एक पॉइंट को जब आप ड्रैग करते हो इनसाइड या आउटसाइड, तो उसका ऑपोजिट डायरेक्शन का जो पॉइंट होगा वो भी उसी की तरह ऑपोजिटली जाएगा या फिर ऑपोजिटली उसी की तरफ आएगा, आप कह सकते हो सिमिलरली। तो मैं यहाँ पे इस पॉइंट को बाहर की तरफ ड्रैग करूँगा तो इसका जो लेफ्ट बॉटम लेफ्ट पॉइंट है वो भी बाहर की तरफ ड्रैग हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से मैं पर्सपेक्टिव कर सकता हूँ इसको, और थोड़ा मैं राइट एरो की से इसको अंदर की साइड कर लेता हूँ सिलेक्शन को, और फिर मैं अगेन इसको बाहर की तरफ ड्रैग करूँगा and press enter to apply this perspective. Again मैं कंट्रोल प्लस टी करूँगा और यहाँ से मैं शिफ्ट के साथ, सॉरी शिफ्ट के साथ नहीं, सिंगल मैं इसको नीचे की तरफ ड्रैग कर दूंगा यहाँ पे और एंटर प्रेस कर देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे मैं एक काम करूँगा कि मैं कंट्रोल के साथ इस फ्रेम के थंबनेल पे क्लिक कर लूँगा तो ये अंदर से और बाहर दोनों तरफ से ये सिलेक्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये थोड़ा सा अंदर और बाहर दोनों की तरफ सिलेक्शन बन के आ गया है। अब मैं प्रेस करूँगा कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस आई, तो ये इन्वर्स सिलेक्शन कर देगा। आप यहाँ पे मेन्यू बार में से भी जाके सिलेक्ट में जाके इन्वर्स कर सकते हो, कंट्रोल शिफ्ट आई इसकी शॉर्टकट की है। तो अब मैं इसमें क्विक मास्क का यूज़ करूँगा। तो क्विक मास्क को यूज़ करने के लिए मैं प्रेस करता हूँ क्यू, और यहाँ पे मैं ग्रेडियंट टूल के अंदर जाके पेंट बकेट टूल यूज़ करूँगा और हमारा फोरग्राउंड कलर जो ब्लैक कलर है वो मैं यहाँ पे फिल कर दूँगा कुछ इस तरीके से। तो इन्वर्स सिलेक्शन से ये बाहर की तरफ सिलेक्शन हो गया था और यहाँ पे आ, ये बाहर की तरफ इस तरह से क्विक मास्क का कलर शो हो जाएगा। मैंने पेंट बकेट टूल से यहाँ पे फिल कर दिया और अगेन क्यू प्रेस करूँगा फॉर एग्जिट क्विक मास्क। तो ये देखिए मैंने एग्जिट किया तो ये क्विक मास्क खाली अंदर की तरफ शो हो रहा है क्योंकि मैंने अंदर कलर फिल नहीं किया था। और अब मैं मूव टूल यूज़ करता हूँ और यहाँ पे मैं लेयर वन को सेलेक्ट करूँगा और लेयर वन को सेलेक्ट करने के बाद मैं इसमें ऐड लेयर मास्क ऐड कर दूँगा कुछ इस तरीके से। तो मेरी जो फ़ोटो है वो हाफ इस फ्रेम के अंदर चली गई, या आप कह सकते हो हाफ डिलीट हो गई इस फ्रेम के according. Now comes on our layer one copy layer. मैं इसको अनहाइड कर देता हूँ और इस लेयर को सेलेक्ट करके मैं एक काम करता हूँ कि यहाँ से मैं ले लेता हूँ क्विक सिलेक्शन टूल और क्विक सिलेक्शन टूल से मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ इसको और थोड़ा सा इसका ब्रश साइज़ हल्का सा बड़ा करूँगा और यहाँ पे मैं इसकी ओपेसिटी 50% कर सकता हूँ। आप चाहें तो 50% ओपेसिटी ना करें, इसी ओपेसिटी में आप बना सकते हैं, लेकिन मैं फिर भी 50% ओपेसिटी इसकी सेट करके सिलेक्शन करूँगा ताकि मुझे एग्जैक्टली पता चल जाए कि मुझे कितना सिलेक्शन लेना है पर्सन का। तो यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ मैं सिलेक्शन स्टार्ट करता हूँ इस लेयर पे। तो मैंने कुछ इस तरह से इतना सिलेक्शन ले लिया और अब दोस्तों मैं इसकी 100% ओपेसिटी वापस कर देता हूँ। मैं चाहता तो इसकी आ, मैं ले सकता था 100% से भी ओपेसिटी करके सिलेक्शन ले सकता था। और अब मैं ऑल्ट के साथ स्क्रॉल अप करूँगा तो ये जूम इन हो जाएगा और ब्रश का साइज़ छोटा करके मैं इतने गैप को ऑल्ट के साथ माइनस कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से, तो ये माइनस हो जाएगा। थोड़ा और छोटा करके मैं कॉर्नर्स इसके ले लेता हूँ ताकि अच्छे से सिलेक्शन हो सके इसका। और यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया, अब कंट्रोल ज़ीरो से फिट इन विंडो करता हूँ। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे लेयर वन कॉपी लेयर पे भी मैं ऐड लेयर मास्क का ऑप्शन ऑन कर दूंगा, तो ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा। मैं एक काम ये कर देना चाहता हूँ, कंट्रोल जेड करता हूँ दोस्तों, और इसके सिलेक्शन का जो प्रोसीजर है उसमें एक चीज़ और ऐड कर देता हूँ। पहले मैं यहाँ से इसका सिलेक्शन अच्छे से ले लूँ और दूसरे मैं इसमें फेदर देना चाहता हूँ, तो सेलेक्ट में जाके आप मॉडिफाई में जाके फेदर दे सकते हैं, फाइव पिक्सल्स का फेदर आप दे सकते हैं। तो ये सिलेक्शन के ऊपर स्मूथ सिलेक्शन बना देगा और थोड़ा सा इसे सिलेक्शन को अच्छे से स्मूथ कर देगा। तो मैं फाइव पिक्सल्स का फेदर रेडियस दे देता हूँ, ओके करता हूँ। And now we can give add layer mask on layer one copy layer. तो कुछ इस तरीके से ये हमारा कटिंग आ जाएगी। अब मैं यहाँ पे बैकग्राउंड लेयर पे जाता हूँ एंड मैं यहाँ पे ग्रेडियंट फिल कर देना चाहता हूँ, तो ग्रेडियंट फिल करता हूँ और यहाँ से मैं ग्रेडियंट एडिटर पे जाता हूँ। ग्रेडियंट एडिटर में जाने के बाद यहाँ पे मैं basic gradient editor black and white वाला ले लेता हूँ। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ है, ये जो दो स्वैचेस होते हैं हमारे, एक ये फर्स्ट स्वैच और ये दूसरा स्वैच, ये कलर फिल करने के लिए होते हैं, बट इन कलर्स की ओपेसिटी कम करने के लिए ऊपर वाले दो स्वैच आप जो यहाँ देख रहे हैं ये दोनों ओपेसिटी वगैरह कम करने के लिए कि कितना ट्रांसपेरेंट आपको चाहिए ग्रेडियंट, वो आप चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अभी ये सेंटर पॉइंट से ब्लैक कलर थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ और यहाँ पे मैं ग्रेडियंट टाइप सॉलिड ले रहा हूँ और कस्टमली मैंने इसको सेट किया है इसलिए कस्टम आ रहा है, अदरवाइज ब्लैक एंड वाइट आ रहा था इसका नाम। और मैं इसको ओके कर देता हूँ एंड मुझे यहाँ पे लीनियर ग्रेडियंट को सेलेक्ट करके रखना है, मोड नॉर्मल रखेंगे और यहाँ पे मैं ओपेसिटी हंड्रेड परसेंट रखूँगा और जो हमारा बॉटम साइड है यहाँ से मैं शिफ्ट के साथ स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करूँगा हाफ में। तो ये देखो बैकग्राउंड में कुछ इस तरीके से ग्रेडियंट बन जाएगा। आप थोड़ा सा और ब्लैक कलर अगर यूज़ करना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा ऊपर से आप ग्रेडियंट यूज़ कर सकते हैं। तो मैं एक काम करता हूँ, कंट्रोल जेड करता हूँ और यहाँ से मैं थोड़ा सा और ऊपर से शिफ्ट के साथ ग्रेडियंट कलर फिल कर देता हूँ। हल्का सा ब्लैक और बढ़ जाएगा। और ग्रेडियंट में आप एक काम कर सकते हैं कि यहाँ वाइट की जगह कोई और कलर भी दे सकते हैं। जैसे मैं थोड़ा सा ग्रे कलर टाइप दे देता हूँ इसको, यहाँ से light grey colour and okay press करता हूँ। देन मैं इसमें ग्रेडियंट फिल कर देता हूँ कुछ ये यहाँ पे कुछ इस तरीके से, थोड़ा और ऊपर से करूँगा। अब देखिए दोस्तों ये कुछ इस तरह से ही लग रहा है जैसे थ्री डी कार्ड हो, बट मैंने आपको उस इमेज में एक चीज़ दिखाई थी कि यहाँ से इसकी एजेस थोड़ी सी ऊपर भी उठी हुई हैं और यहाँ पे मैंने ड्रॉप शेडो का भी इफेक्ट दिया था, तो वो कैसे दे सकते हैं आइए देखते हैं। यहाँ पे मैं एक काम करूँगा कि इन दोनों लेयर्स को, फ्रेम और लेयर वन लेयर लेयर वन वाली लेयर को दोनों को सिलेक्ट करूँगा और कंट्रोल प्लस ई से मैं इसको एक साथ मर्ज कर दूंगा। अब कंट्रोल प्लस टी प्रेस करते हैं ट्रांसफॉर्म के लिए। प्रॉपर्टी बार में एक ऑप्शन आता है कर्व्स का, तो मैं यहाँ पे इसको ऑन करता हूँ और इसको मैं यहाँ से पॉइंट से ही इतना कर्व्स कर लेता हूँ, कुछ ये, कुछ इस तरीके से और कुछ ये इस तरीके से।
यहाँ ये बना देता हूँ और एंटर प्रेस करके इस कर्व्स को मैं अप्लाई कर देता हूँ। दोस्तों एक चीज़ और है, आ, मुझे यहाँ पे एक चीज़ ये करनी है कि मुझे ऊपर से बैकग्राउंड में ब्लैक कलर फिल करना है। तो मैं एक काम करता हूँ, बैकग्राउंड लेयर में रिवर्स कर देता हूँ यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने ये ग्रेडियंट फिल कर लिया। अब मैं लेयर वन और फ्रेम वन को, फ्रेम वाली लेयर को कंट्रोल ई से मर्ज कर दूंगा और उसके बाद कंट्रोल टी से मैं इसको कर्व्स कर देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से कर्व्स हो जाएंगे ये फ्रेम। एंटर प्रेस करता हूँ और अब इस पर डबल क्लिक करके मैं ड्रॉप शेडो दे सकता हूँ। तो ड्रॉप शेडो में मैं ब्लेंड मोड नॉर्मल रखता हूँ, ओपेसिटी हंड्रेड परसेंट, डिस्टेंस आप जितना चाहें उतना दे सकते हैं, स्प्रेड अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ रहने दीजिए। साइज़ थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, रियलिस्टिक शेडो आप दे सकते हो। और मैंने इसका एंगल सिक्सटी डिग्री करना है। यूज़ ग्लोबल लाइट को आप हटा के फिर दोबारा एंगल देना चाहें तो दे सकते हैं। मैं सिक्सटी डिग्री कर देता हूँ फिर दोबारा और ओके प्रेस करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप 3D Popup Card बना सकते हो अपना किसी भी इमेज को लेकर, कुछ इस तरह से या फिर कुछ इस तरीके से भी। अगर आपको मेरा ट्यूटोरियल पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, share kijiye और मेरे चैनल KTECK TUTORIALS को subscribe kijiye और bell icon को दबाना मत भूलिएगा ताकि मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस जल्द से जल्द आपके डिवाइस पे सबसे पहले आपको मिल जाएं। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।